दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो में बहुत एक बड़ा अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ। ये वीडियो देखकर आप खुशी से नाच उठोगे। ये अपडेट बहुत ही बड़ा अपडेट है और ये अपडेट आपको अपना फेसबुक पेज को आगे बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। आप लोग तो जानते ही है फेसबुक और यूट्यूब के दोनों के बीच में एक बहुत बड़ा कंपटीशन चलते रहते हैं। उसी सिलसिले में जैसे यूट्यूब नए अपडेट लाते हैं अपने स्टूडियो को लेकर, अपने कंटेंट को लेकर, उसी तरह फेसबुक भी नया अपडेट लेकर आ चुके हैं और वो अपडेट जो है उसी के बारे में आज इस वीडियो में बात करने वाले। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। ओरिजिनल कंटेंट के साथ मैं हूँ सिद्धार्थ और आप लोग देख रहे हो Tech Wala. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों कुछ महीने पहले यूट्यूब का ये नया अपडेट आया और इसमें यूट्यूब का जो नया इंटरफेस है वो ऐसे दिख रहा था और इसके अंदर आपको ये ये दिखने को मिल रहा था। उसी तरह फेसबुक भी नया अपडेट ला चुके हैं और वो अपडेट में आपको अपना जो प्रोफेशनल मोड है उसके अंदर आपको ये सब दिखने को मिलेगा जो चार सेक्शंस में डिवाइड है। जैसे आपको ये देखने को मिलेगा पोस्ट रीच, एंगेजमेंट, इम्प्रेशंस और नेट फॉलोअर्स। ये सब क्या है इसके बारे में भी इस वीडियो में आपको डिटेल्स में आगे आगे बता रहा हूँ। दोस्तों ये जो पोस्ट रीच है ये आपका है, आपने जो पोस्ट डाला है अपना फोटो या वीडियो रील्स वो कितने लोगों तक पहुंचा है लास्ट 28 डेज में, वो आपको यहाँ पर जनरली दिखेगा। लास्ट 28 डेज में कितने लोगों तक पहुंचा है। जितना ज़्यादा पोस्ट करोगे उतना ही ज़्यादा रीच बढ़ेगा और रीच मतलब एक पर्सन के पास एक बार। और यहाँ पर जो 4000 दिखा रहा है इसका मतलब है इंडिविजुअली 4000 पर्सन के पास ये वीडियो ये कंटेंट पहुंचा है। उसके बाद आपको दिखा रहा है एंगेजमेंट, इसके अंदर 4100 प्ले हुआ है। एंगेजमेंट ये आपका रिएक्शंस हो सकते हैं, शेयर हो सकते हैं और ये आपका व्यूज़ भी हो सकते हैं। 4100 रीच 4000 लेकिन एंगेजमेंट 4100, इसका मतलब है 4000 लोग तो देखा है, फिर भी 4000 लोगों के अंदर 100 लोग ऐसा भी है जो रील्स को और 100 बार ज़्यादा देख चुके हैं, यानी कि उसके बाद एंगेजमेंट हुआ 4100। उसके बाद आपको दिखा रहे इंप्रेशंस। इंप्रेशंस क्या होता है, जैसे रीच हुआ है 4000 लेकिन इंप्रेशंस है 4300, इसका मतलब है 4000 लोगों तक ये तो रील्स या कंटेंट पहुंचा है, फिर भी किसी किसी को ये रील्स दो बार, किसी को तीन बार, किसी को चार बार ऐसा ऐसा दिखा है। तो रीच हुआ 4000 और इम्प्रेशंस हुआ 4300। इम्प्रेशंस किसको कहा जाता है? जो वीडियो का फॉर्मेट है या वीडियो है उसका थंबनेल है जिसको डिस्प्ले में दिखाया जाता है उसको इम्प्रेशंस कहा जाता है। जैसे आप कहीं भी वीडियो प्लेटफॉर्म में वीडियो देखते हो, चाहे फेसबुक हो या यूट्यूब हो, तो आपके सामने जो वीडियोस आते रहते हैं उसको कहा जाता है इम्प्रेशंस।
वो आपका नोटिफिकेशन भी हो सकता है और नॉर्मली ब्राउज फीचर जो नॉर्मली दिखाते रहते हैं वो भी हो सकते हैं। तो पोस्ट रीच, एंगेजमेंट और इम्प्रेशन, इसके बारे में तो आपको पता चल गया। उसके बाद है नेट फॉलोअर्स। इसका मतलब है लास्ट 28 डेज में आपका कितना फॉलोअर्स बढ़ा है और कितना घटा है, दोनों को मिलाकर प्लस माइनस करके जो दिखाएगा उसी को कहते हैं नेट फॉलोअर्स। अगर तीन पर्सन ने फॉलो किया तो वो हो गया प्लस थ्री, अगर तीन पर्सन यहाँ से अनफॉलो कर देते हैं तो तब हो जाएगा ज़ीरो, अगर चार पर्सन ने अनफॉलो कर दिया तब हो जाएगा minus one, three minus four is equal to minus one. तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा आपका प्रोफाइल का हालत क्या है, रीच कितना हो रहा है, कितना एंगेजमेंट हो रहा है, कितना इंप्रेशन जा रहा है। जितना ज़्यादा ये ग्रीन रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, वो आपके पेज के लिए, आपके प्रोफाइल के लिए अच्छा माना जाएगा। अगर रेड होगा तो उसका पोजीशन या हालत खराब है। तो ज़्यादा पोस्ट करो, ज़्यादा रीच पाओ, ज़्यादा रीच यानी कि ज़्यादा एंगेजमेंट, ज़्यादा एंगेजमेंट यानी कि ज़्यादा इंप्रेशंस, और ज़्यादा इंप्रेशंस यानी कि मतलब आपका फॉलोअर्स बढ़ने का चांस भी बढ़ेगा। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट करते रहो एक सिस्टमेटिकली। और दोस्तों इसके अंदर सी मोर इनसाइट्स के अंदर जाऊंगा तो यहाँ पर देखिएगा लास्ट सेवन डेज़ में कितना हुआ है, लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ में, लास्ट फोर्टीन डेज़ में। तो इस तरीके से आप अपना प्रोफाइल को मैनेज कर सकते हो, अपना पोस्ट को आगे बढ़ा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर और भी एक कैटेगरी है, एक और ऑप्शंस है जहाँ पर दिखा रहे थ्री सेकेंड वीडियो व्यूज़। इसका मतलब है three second minimum three second views कितना लोगों ने किया है, वो है एक हज़ार एक सौ लास्ट सेवन डेज़ में। अगर आप इसको चेंज करोगे लास्ट फोर्टीन डेज़ में तब इसका चेंज हो जाएगा, फिर 28 डेज़ में ये भी चेंज हो जाएगा। इसी तरीके से आपका एनालिटिक्स को आप चेक करते रहो और आप अपने पेज को बढ़ाते रहो। यहाँ पर इसका फॉलोअर्स जो है 61 है, अगर ये 100 से ज़्यादा हो जाएगा या 100 हो जाएगा मिनिमम, तब इसका जो और भी फंक्शंस है और भी फीचर्स है वो दिखाएगा। अगर आपका 100 फॉलोअर्स हो चुके हैं तो वहाँ पर आप देख सकते हो यूट्यूब के तरह ही कितना फीमेल देख रहा है, कितना मेल देख रहा है और जो ऑडियंस है उसका एज कितना है वो भी आप देख सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो आगे नए नए वीडियो को देखने के लिए। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने भाई को सपोर्ट करते रहिए। Instagram में भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, कुछ पूछना है तो पूछ भी सकते हो। दोस्तों वीडियो यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.